अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हुसैन ज़ुल्फ़िकार है और मैं Ressichem Private Limited में सेल्स एंड मार्केटिंग के फ़राइज़ अंजाम देता हूँ। आज की इस प्रेजेंटेशन में हम Residential Overhead tanks की waterproofing का सिस्टम डिस्कस करेंगे कि इस पूरे के पूरे सिस्टम में जब हम कोई अच्छे प्राइवेट रेजिडेंशियल घर की या कोई ऐसी जगह की हम लोग overhead tank की कास्टिंग कर रहे हैं जहाँ पे जो रेजिडेंट्स हैं उन्होंने ख़ुद ही उस चीज़ को मेंटेन करना है, तो हम ऐसा कैसा सिस्टम दे, कौन सा सिस्टम दे जिसमें हमारी जो मेंटेनेंस है overhead tank की वो कम से कम हो। तो टू स्टार्ट ऑफ विद सबसे पहले तो आती है concrete की पोरिंग। Concrete की पोरिंग के वक्त हम रेकमेंड करते हैं कि Max Flo Integra 3 powdered admixture जो है वो concrete के अंदर डाला जाए। Max Flo Integra 3 powdered admixture basically एक प्लास्टिसाइजिंग और crystalline based integral waterproofing concrete admixture है जो कि concrete की अपनी एक तो स्लम्प और वाटर रिडक्शन की वजह से पोरोसिटी भी कम करता है। क्रिस्टलाइन नेचर के इसके अंदर केमिकल्स होने की वजह से ये concrete की पोरोसिटी को भी काफ़ी हद तक जो है वो कम करता है। फर्दर नेक्स्ट स्टेप में अगर अव्वल तो concrete में किसी किस्म की हनी कोम्बिंग या इस तरह के कोई डिफेक्ट्स नहीं होने चाहिए डी शटरिंग या formwork खोलने के बाद, लेकिन इन केस अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आता है तो उसकी repairing के लिए हम patch 365 plus two component repair mortar recommend करते हैं। पैच 365 प्लस जो है एक basic as I said again two component repair mortar है जिसमें एक हिस्सा Powder और दूसरा हिस्सा एक लेटेक्स बेस्ड लिक्विड होता है। दोनों को मिक्स करने के बाद एक, एक बेसिकली पेस्ट फॉर्म में प्लास्टर की तरह का सोल्यूशन बनता है जिससे हनी कॉम्बिंग और concrete के जितने भी डिफेक्ट्स हैं उनको रिपेयर किया जा सकता है। Further once the concrete itself is properly repaired हम लोग रेकमेंड करते हैं Waterguard crysta coat 101 crystalline based coating है जो कि overhead tank की concrete के ऊपर इंटरनली लगानी चाहिए। इसके नॉर्मली हम दो कोट रेकमेंड करते हैं। अगर पहला कोट टॉप टू बॉटम पे लगाया जाए तो दूसरा कोट लेफ्ट टू राइट लगाया जा सकता है। और अगेन इसकी इसकी छोटा सा क्योरिंग का और प्रोसेस है। Waterguard crysta coat 101 की प्रॉपर एप्लीकेशन के लिए एक वीडियो है जिसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। फर्दर जो है जो चेम्फर्स वगैरह होते हैं वो अगेन जिस पैच 365 प्लस से हमने पहले concrete की repairing की थी, अगर concrete की कोई repairing है, सेम मटेरियल से हम जो है इसके चेम्फर बनाए बना सकते हैं। और अगर रिक्वायरमेंट है, नॉर्मली पैच 365 प्लस लगाने के बाद क्रिस्टलाइन कोटिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन समटाइम्स बहुत ज़्यादा इंटेंस एरिया है या बड़ा एरिया है तो वहाँ पे हम Waterguard crysta coat 101 की चेम्फर के ऊपर चाहें तो कोटिंग कर सकते हैं। Furthermore as we always say कि before any finishing Overhead tank का फ्लड टेस्ट बहुत ज़रूरी है। इनकेस कोई पॉइंट्स रह गए हों, कहीं से कोई लीकेज आ जाए, overhead tank की फिनिशिंग से पहले ही हमें पता चल जाए ताकि उन पॉइंट्स की हम प्रॉपर रेक्टिफिकेशन कर सकें और फ्लड टेस्ट पास होने के बाद ही हम अगला फिनिशिंग का कोई भी काम जो है वो कंडक्ट कर सकें। उसके बाद फाइनल स्टेज आता है प्लास्टरिंग का। तो overhead tank की प्लास्टर के अंदर जो है प्लास्टर का जो भी मिक्स होगा उसमें हम सिलमिक्स और ressi S B R five eight five zero जो है वो रिकमेंड करते हैं। एक बैग सीमेंट के मटेरियल में हम एक लीटर सिलमिक्स और एक के जी ressi S B R five eight five zero की डोजेज डालते हैं, जिसके बाद हम कहते हैं कि नीचे की स्क्रीड, अंदर और बाहर का प्लास्टर इस मटेरियल से कर लिया जाए, जिसके बाद आप बाहर से अपने टैंक का पेंट, प्लास्टर, कलर क्रीड, जो भी आपने जैसे भी overhead tank को फिनिश करना है वो आप कर सकते हैं। उसके बाद इंटरनली जो है हम प्लास्टर के ऊपर रेकमेंड करते हैं Water guard 491 की एक coating. Water guard 491 would be the first line of defence. उसके बाद फर्दर जो हमने प्लास्टर के अंदर केमिकल्स डाले हैं और concrete के अंदर केमिकल्स डाले हैं, तो ये दो से तीन मुख्तलिफ लेयर्स जो है वो फॉर्म हो जाती है, जिससे पूरे के पूरे overhead tank की जो है प्रॉपर तरीके से प्रोटेक्शन हो जाती है। अच्छा, इतना हैवी ड्यूटी सिस्टम रेसिडेंसेज में, प्राइवेट प्राइवेट रेसिडेंसेज में बिलखुसूस देने का ये सिस्टम है, क्योंकि एज I said before कि यहाँ पे प्राइवेट घरों में जो भी काम होता है वहाँ पे हम लॉन्ग टर्म मेंटेनेंस नहीं कर सकते। इस वजह से हम एक इस तरह का सिस्टम सजेस्ट करते हैं कि खुदा ना खास्ता अगर किसी एक लेयर में कहीं पे कोई गलती हो भी जाए तो दूसरी तीसरी लेयर जो है इसको कवर करके एक proper water tight overhead tank का जो है waterproofing का सिस्टम ये बन जाता है। So that was it from us today. ये मैं बताता चलूँ कि ये टोटल पूरा का पूरा सिस्टम जो है इन छः प्रोडक्ट्स पे मुश्तमिल है, which makes a very good durable maintenance free solution for residential overtax overhead tanks. So that was it for us today. हमें सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे मुख्तलिफ सोशल मीडिया के चैनल्स को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बिलखुसूस यूट्यूब पे हमारे बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you very much और अस्सलाम वालेकुम।